हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का मैं Manoj Kumar आपके अपने channel StudyIQ IAS Hindi पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, आप लोगों की तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज हम लाइक एक भारतीय इतिहास के एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं और वो मुद्दा है मौर्य प्रशासन के बारे में। यानी कि भारतीय इतिहास में अगर हम बात करें तो पहली बार एक व्यवस्थित प्रशासन की जानकारी हमें मौर्य काल में मिलती है। यानी कि एक विशाल साम्राज्य जो आप देख रहे हैं लगातार कि असम यानी कि बंगाल से लेकर के पूरे आपके अफगानिस्तान तक और आपके हिमालय से लेकर के दक्षिण भारत में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के क्षेत्र तक इतना विशाल साम्राज्य था। आखिर इतने विशाल साम्राज्य का शासन प्रशासन कैसे चलता था, उसके बारे में आज हम पूरी तरीके से चर्चा करेंगे। और ये दोस्तों ये टॉपिक आपके जीएस के साथ साथ आपके वैकल्पिक विषय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है, क्योंकि भारतीय इतिहास का पहली बार एक व्यवस्थित प्रशासन की हमको जानकारी मिलती है और इस जानकारी के एक नहीं बल्कि कई कई स्रोत हैं। अशोक के अभिलेख तो हैं ही, साथ के साथ कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, मेगस्थनीज की इंडिका है। इन तीनों स्रोतों से हमें मौर्यकालीन प्रशासन के बारे में स्पष्ट जानकारी मिलती है। तो चलिए दोस्तों आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि मौर्य शासन किन-किन तरीकों से किन-किन मुद्दों पर हमको पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों मौर्यकालीन प्रशासन का स्वरूप कैसा था, कि वह विकेंद्रीकृत था, केंद्रीकृत था या विखंडित साम्राज्य था या मिश्रित प्रकार का साम्राज्य था। पहले तो हम इस पर चर्चा करेंगे। फिर हम बात करेंगे केंद्रीय शासन के बारे में कि आखिर उसके केंद्र का शासन कौन चलाता था, कैसे चलाता था, यानी कि राजा की शक्तियां क्या थी, मंत्रिपरिषद कैसी थी, उसकी राजस्व व्यवस्था, उसकी न्याय व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था उसकी कैसी थी, इन सब चीजों के बारे में। और साथ के साथ चर्चा करेंगे उसके प्रशासनिक विभाजन को लेकर के कि केंद्र के बाद पूरा साम्राज्य का विभाजन कैसे किया गया था, किस प्रकार से किया गया था, उन सभी मुद्दों पर हम लोग चर्चा करने की कोशिश करेंगे। ठीक है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा, मौर्यकालीन प्रशासन भारतीय इतिहास में पहली बार एक स्पष्ट प्रशासन की जानकारी हमको देता है। पहले एक विशाल साम्राज्य के बारे में जानकारी देता है कि इतना विशाल साम्राज्य भारतीय इतिहास में अंग्रेजों को छोड़ दिया जाए तो किसी का भी इतना विशाल साम्राज्य नहीं था, इवन अकबर के समय में भी नहीं था।
इतना विशाल साम्राज्य खड़ा किया गया तो स्वाभाविक सी बात है कि इतने विशाल बड़े, इतने विशाल साम्राज्य का नियंत्रण, इतने विशाल साम्राज्य का प्रशासनिक व्यवस्था कैसे संचालित होती होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके स्वरूप को लेकर के कि इतिहासकारों ने मौर्य प्रशासन के स्वरूप को लेकर के अलग-अलग बातें कही हैं। कुछ लोग कहते हैं कि यह पूरी तरीके से केंद्रीकृत शासन था क्योंकि एक शक्तिशाली राजा था। कुछ लोग कहते हैं कि यह केंद्रीकृत नहीं था बल्कि विकेंद्रीकृत साम्राज्य की व्यवस्था थी, क्योंकि इतना विशाल साम्राज्य एकीकृत शक्ति के माध्यम से उसको संचालित नहीं किया जा सकता था। और तीसरा मिलता है कि एक दोनों प्रकार का मिश्रित है, यानी कुछ कुछ केंद्रीकृत व्यवस्था है, कुछ कुछ विकेंद्रीकृत व्यवस्था है। तो ये तीन स्वरूप के बारे में चर्चा मिलती है। लेकिन इसको डिस्कस करने से पहले मैं सबसे पहले आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन आपको देना चाहता हूं और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ये ध्यान रखिएगा। हालांकि कहने के लिए बैच का अनाउंसमेंट का है, बैच को बताने का है, लेकिन हकीकत में आप लोग अगर आप तैयारी करना चाहते हैं कि 2025-2026 को आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप लोग डेफिनेटली एक चीज ध्यान रखिएगा कि ये जो समय है बहुत ही सही समय है, जिस समय आप लोगों के ऑप्शनल की बिल्कुल बिगिनिंग हुई है, बिल्कुल स्टार्टिंग हुई है। तो अभी आप इस बैच को, इतिहास वैकल्पिक विषय के बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एडमिशन की जो लास्ट डेट है 20 मई है, यानी कि 2 से 3 दिन और आपके रह गए हैं। उसके बाद इसमें बैच आपका क्लोज हो जाएगा, फिर इसमें एडमिशन लेना संभव नहीं होगा। और एडमिशन जो अभी जो क्लास चल रही है दोस्तों, ध्यान रखना, जस्ट बिगिनिंग हुई है, पहला टॉपिक स्टार्ट हुआ है, तो जिसमें अभी हम लोगों ने पूरी स्ट्रेटजी के साथ एंशिएंट इंडिया से, यानी प्राचीन भारत के इतिहास से क्लास शुरू की है, ठीक है, बिल्कुल स्ट्रेटजी के साथ में। अगर यहां से आपका बैच आपसे मिस होता है तो फिर इसके बैच की अगली डेट जो है बहुत लंबे समय बाद आएगी, और तब तक कहीं आप लोगों का सिलेबस ना छूट जाए, कहीं आप लोगों की चीज ना छूट जाए। इसलिए मैं चाहता था कि आप लोगों को कि आप अभी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी डेली क्लासेस आप लोगों के 1 बजे चल रही है, ठीक है ना। तो अभी इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। एम के लाइव यानी कि मेरा अपना कोड लगाने के बाद आप लोगों को ये बैच मात्र पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये मिल जाएगा, जिसकी एक्चुअल कॉस्ट बीस हजार चार सौ निन्यानवे रुपये है। तो घर बैठे आप आराम से इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें वो सारी चीज़ें आप लोगों को अवेलेबल हैं जो आपको ऑफलाइन में भी आसानी से नहीं मिलती हैं। पहली बात तो यह है कि ये जो बैच जो है ये मैं खुद आपको पढ़ा रहा हूं, तो इसमें मेरा आपके हर व्यक्ति के लिए मेरा जो टारगेट है वो है कम से कम आपको 300 प्लस अंक आप लोगों को उपलब्ध कराए जाएं।
जिससे कि आपकी एक अच्छी रैंक आ सके, आप लोगों का सिलेक्शन श्योर हो सके और इसके माध्यम से जीएस में भी अच्छे नंबर लाए जा सकें। क्योंकि अगर इतिहास का पोर्शन अगर कमजोर होता है तो कहीं ना कहीं जीएस में भी इसके मार्क्स बहुत कम आते हैं। कारण है कि स्टूडेंट फिर एक इतिहास को इग्नोर करने के बाद में जीएस में परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं दे पाता, क्योंकि जीएस के जो क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो आपके सामने पेपर हैं, आप ऑप्शनल का पेपर उठा लीजिए और जीएस के हिस्ट्री के क्वेश्चन उठा लीजिए तो आपको दिखेगा कि हिस्ट्री ऑप्शनल के पेपर जीएस के पेपर से थोड़ा सा आसान है, यानी कि जीएस का पेपर का लेवल ज़्यादा टफ होता है और यही वजह है कि स्टूडेंट इसको इग्नोर करता है। दूसरा, प्रारंभिक परीक्षा में आप लोगों के जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो इतने डेप्थ में पूछे जा रहे हैं कि आप लोग साधारण तरीके से, साधारण जीएस के माध्यम से संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि जो साधारण क्वेश्चन थे उनको पूछ पूछ के UPSC सारा अपना जो भंडार है खाली कर चुका है। तो अब वो गहराई में जाकर के एनालिटिकल क्वेश्चंस और अच्छे से पूछना चाह रहा है और ये पिछले पाँच सात साल के पैटर्न को आप लोग देख सकते हैं। अगर मैं गलत कह रहा हूं तो मुझे बता दीजिए कि सर आप गलत बोल रहे हैं। मेरा उद्देश्य है आप लोगों को सही जानकारी देना, ठीक है ना। दूसरा, इसमें एक चीज और भी है कि जीएस का जो पेपर आता है पॉलिटी वाला सेकंड पेपर जीएस टू, उसमें देखेंगे तो पॉलिटी में संवैधानिक विकास वाला टॉपिक है, वो हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना बहुत जरूरी होता है। उसी तरीके से आईआर है, इंटरनेशनल रिलेशंस, 1945 के बाद यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया कैसे बदली है और उनके सारे कैसे कैसे विकास हुए हैं, पूरी दुनिया में बदलाव आए हैं, उनको नहीं समझेंगे तो आईआर को समझना बहुत मुश्किल होता है। और आईआर की क्लास में, जीएस की आईआर की क्लास में क्या आपको वर्ल्ड हिस्ट्री के इस पोर्शन को इतना डिटेल में आपको पढ़ाया जाएगा या पढ़ सकते हैं आप लोग? नहीं पढ़ सकते। और जब तक इसकी अच्छे से गहराई पता ना हो तब तक आप इसको कवर नहीं कर सकते। तीसरी चीज, एथिक्स का पेपर आता है और सोचते हैं कि एथिक्स में इतिहास का कोई लेन देन नहीं है, जबकि मैं बात बता दूं कि आप लोगों को एथिक्स के दो यूनिट आपके इतिहास से संबंधित हैं, जिसमें आपके थिंकर्स और राष्ट्रवादी जो नेता हैं, आपके फिलोसफर्स हैं, थिंकर्स हैं, चिंतक हैं, वो दोनों इतिहास से संबंधित हैं। यानी कि इतिहास में गांधी, नेहरू, टैगोर, अंबेडकर, ठीक ना, आपके महावीर स्वामी, महात्मा बुद्ध, ऐसे महान व्यक्तित्व हैं, लड़के अर्थशास्त्र है, ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे विद्वान हैं जिन्होंने अपनी किताब लिखी और नैतिकता के, राजनीतिक नैतिकता के विचार रखे हैं। तो उनको ऐतिहासिक संदर्भ में जानना बहुत ही जरूरी है। और जब तक उनका ऐतिहासिक बैकग्राउंड यानी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्लियर नहीं है तब तक इसको आप लोग आसानी से नहीं कर सकते। मैं आपको इंडिकेट कर रहा हूं कि इतिहास वैकल्पिक विषय पढ़ने से आपका जीएस का कितना पोर्शन स्ट्रांग हो सकता है।
और सिलेबस जीएस से ऑलरेडी कम है। ये मैं पिछले एक वीडियो में आपको बता चुका हूं कि क्या इतिहास वैकल्पिक विषय का सिलेबस ज्यादा है या जीएस का। तो अब आप लोग समझ सकते हैं कि 300 प्लस अंक लाना आसान है। और इसमें आपको ध्यान रखिएगा, क्लास और टेस्ट सीरीज तो इसमें है ही, साथ के साथ आपके क्रक्स है, मटेरियल है, ठीक है ना, डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस है, मॉडल आंसर्स हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की पूरी प्रैक्टिस है जितने अब तक पिछले 20-25 साल में आए हुए हैं, मैप की स्पेशल आपकी अलग से क्लासेस हैं। ये सारी चीजें आपको इसमें अवेलेबल हैं मात्र पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, जिसके लिए ऑफलाइन में आपको कम से कम साठ सत्तर अस्सी हजार रुपए देने पड़ते हैं और उसमें भी इतनी फैसिलिटी आपको नहीं मिल पाती। अब आप डिसाइड कर लीजिए कि क्या आप इतिहास के बिना जीएस में नंबर कम लाना चाहते हैं या इतिहास के साथ सिलेक्शन को श्योर करना चाहते हैं। बस यही है, और एक अच्छा मौका है 20 तारीख तक एडमिशन लेने का। बाकी आपको किसी भी तरह की कोई डाउट हो तो मुझे टेलीग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हो। जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम, मेरा इंस्टाग्राम या मेरी मेल आईडी पे कांटेक्ट नहीं किया है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन बैच ज्वाइन करते समय आप लोग एम के लाइव कोड लगाना मत भूलिएगा, अन्यथा ना आपको डिस्काउंट मिलेगा ना ही कोई और अन्य फैसिलिटी। हाँ, बैच ज्वाइन कर लेंगे, मेरा पर्सनल गाइडेंस आपको जरूर मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है, चाहे एम के लाइव कोड लगाएं या ना लगाएं, लेकिन ये कोड आपको मेरे दिल के नजदीक लेकर के आता है, तो स्वाभाविक सी बात है कि आप इसको यूज करेंगे। और ये टेलीग्राम ग्रुप का चैनल है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं, इसी में एक चीज ध्यान रखिएगा, जो हम बात कर रहे थे मौर्य प्रशासन के स्वरूप को लेकर के, कि मौर्यकालीन प्रशासन का स्वरूप कैसा था। ये तो आपने अच्छे तरीके से जाना कि मौर्य साम्राज्य कितना बड़ा है, तो स्वरूप को लेकर के उतनी ही ज्यादा बातें होती हैं कि आखिर chandragupta maurya हो, बिंदुसार हो या अशोक हो, उसने इतने बड़े साम्राज्य को कैसे संभाला होगा, ठीक है ना। तो कुछ लोगों ने कहा कि यह कल्याणकारी, कल्याणकारी राजतंत्र पर आधारित था। ये तो बिल्कुल सही है कि कल्याणकारी राजतंत्र था, यानी कि कोई भी राजा निरंकुश नहीं था, बल्कि कल्याणकारी लोक कल्याण में व्यवस्था, लोक कल्याण में विश्वास करते थे। लेकिन बात आती है कि क्या यह विकेंद्रित केंद्रीकृत साम्राज्य था? पहली बात, केंद्रीकृत था या यह विकेंद्रीकृत था या फिर ये मिश्रित था, दोनों का मिश्रित था। पहली नजर में देखने पर लगता है कि यह एक विकेंद्रीकृत नहीं बल्कि केंद्रीकृत साम्राज्य था। कि मौर्य साम्राज्य पर जितने भी शोध हुए हैं, अधिकांश विद्वानों ने माना है कि यह केंद्रीकृत शासन था। क्यों था? क्योंकि ध्यान रखिएगा, पूरे साम्राज्य, साम्राज्य का नियंत्रण किसके हाथ में था? एक शक्तिशाली राजा के हाथ में, शक्तिशाली राजा के हाथ में। आप लोग सोचते होंगे कि सर आप बहुत ज्यादा एनालिटिकल पढ़ा देते हैं। बेटा एक चीज ध्यान रखिएगा, UPSC पास करना है तो आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, और कंसेप्ट क्लियर है तो फैक्ट्स तो ऑटोमेटिक याद हो जाते हैं, अन्यथा जिंदगी भर फैक्ट्स पर रट्टा मारते रहेंगे, प्री पास नहीं होगा। UPSC रट्टा मारने वालों से, फैक्चुअल पोर्शन याद करने वालों से कभी प्री पास नहीं होता UPSC का। स्टेट पीएससी या कह सकते हैं bank SSC one day exam जरूर पास कर सकते हैं, लेकिन अगर आप आईएएस करना चाहते हैं तो कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, और कंसेप्ट के बिहाफ पर फैक्ट भी ऑटोमेटिक याद हो जाते हैं, बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से। तो मेरा उद्देश्य वही होता है कि मैं आपको कंसेप्ट समझाऊं, कंसेप्ट के साथ में फैक्ट की जरूरत पड़े तो फैक्ट भी बत, आपको बता दूं जितना जरूरत हो, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा। तो एक शक्तिशाली राजा के हाथ में था, जिसको लोग कहते हैं कि यह निरंकुश राजा था, कुछ लोग कहते हैं कि यह कल्याणकारी राजा था, ठीक है ना। और शक्तिशाली राजा इस साम्राज्य को पांच प्रांतों में बांट करके इसका नियंत्रण करता है, पांच प्रांतों में बांट कर इसका नियंत्रण करता है, नियंत्रण करता है। कैसे कह सकते हैं, ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ये आपके चार प्रांत थे, और अशोक के समय में, अशोक के टाइम पीरियड में आपके ये आपके पांच प्रांत थे, फाइव प्रोविंसेस। चार प्रांत कौन से थे आप लोग अच्छे से जानते हैं, नहीं जानते तो सुन लीजिए। नंबर एक प्रासी, प्रासी या कहीं कहीं प्राची लिखा रहता है, जिसकी राजधानी थी पाटलिपुत्र, यानी कि पूर्व का। दूसरा था उत्तरापथ, जिसकी राजधानी थी तक्षशिला। तीसरा था आपका अवंती राष्ट्र, अवंती राष्ट्र, जिसकी राजधानी थी आपकी उज्जैनी। और चौथा चंद्रगुप्त मौर्य के समय में चौथा जो प्रांत था वो था दक्षिणापथ, दक्षिणापथ, जिसकी राजधानी थी सुवर्णगिरी, सुवर्णगिरी। और अशोक ने इसमें पांचवां प्रांत जोड़ा था, पांचवां प्रांत, उसका नाम था कलिंग। इसी को अकेले उसने जीता था और इसकी राजधानी थी तोसली। तोसली कहीं पर समपा लिखा रहता है, बेसिकली राजधानी थी तोसली, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तो मैंने नीचे लिख दिया है तो आप यहां लिख सकते हैं तोशली इसकी राजधानी थी। तो इन पांच राज्यों के माध्यम से शासक इस पूरे साम्राज्य का नियंत्रण करता है, ठीक है ना। एक चीज ध्यान रखना। तो पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट क्या कह सकते हैं कि कौटिल्य ने, कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में, अर्थशास्त्र में साफ-साफ कहा है कि राज्य किस पर आधारित था? सप्तांग सिद्धांत पर। किस पर? सप्तांग सिद्धांत। ये तो मैं आप लोगों को बता ही चुका हूं, याद है कि नहीं आप लोगों को? अगर आप लोगों ने, सभी लोगों ने मेरी प्रॉपर क्लास देखी होगी तो आपको सप्तांग सिद्धांत याद होंगे, जब मैंने कौटिल्य का अर्थशास्त्र आपको पढ़ाया था। और सप्तांग सिद्धांत में इसमें राजा पूरे साम्राज्य का क्या था? मुख था। ये, ये रहा, यानी कि सर, ये रहा। राजा क्या था? इसका मुख यानी कि सर था, और बाकी पूरा राज्य उसका शरीर है, उसकी आंखें उसके मंत्री हैं, ठीक है ना, उसके कान उसके पड़ोसी राज्य हैं। इस तरीके से बहुत सारी चीजों के बारे में उसने बात कही गई है। तो इस प्रकार से उसने पूरे साम्राज्य को केंद्रीकृत साम्राज्य के तौर पर देखा है। और इसी में कौटिल्य के अर्थशास्त्र में बाकायदा 27 अध्यक्ष यानी कि प्रशासनिक अधिकारी की जानकारी दी है। प्रशासनिक अधिकारी नियुक्त थे, बाकायदा प्रोफेशनल अधिकारी थे। 18 तीर्थ यानी कि मंत्रियों की जानकारी दी है, मंत्रियों की जानकारी जिनके माध्यम से पूरा शासन प्रशासन संचालित किया जाता था, ठीक है ना। इसके अलावा इन सभी चीजों से पता चलता है कि उसके पास एक सैन्य व्यवस्था, उसके बाद उसके पास एक राजस्व व्यवस्था, उसके बाद एक उसकी न्याय व्यवस्था, सब कुछ व्यवस्थित तरीके से था, जिसमें राजा सबसे ऊपर था। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यह एक केंद्रीकृत शासन था जिसको पूरा का पूरा देश, पूरा का पूरा साम्राज्य इन सभी प्रांतों के माध्यम से, प्रांतों के अधिकारियों के माध्यम से, प्रशासनिक विभाजन के माध्यम से संचालित किया जाता था। यानी प्रूफ हो गया कि यह केंद्रीकृत शासन है। लेकिन दूसरे मत के अनुसार देखा जाए, अगर हम इसका सेकंड ओपिनियन देखें तो दूसरा जो मत है वो कहता है कि दूसरे मत के अनुसार कि यह विकेंद्रीकृत शासन था, विकेंद्रीकृत था। अब कहोगे ऐसा कैसे कह सकते हैं, ये तो केंद्रीकृत है, यानी कि सारी शक्ति जब किसी एक राजा के अधीन हो, सारा साम्राज्य एक शक्ति के हाथ में हो, तो वो विकेंद्रीकृत नहीं होता बल्कि केंद्रीकृत होता है। लेकिन इतिहासकारों ने कहा कि यह विकेंद्रीकृत की प्रवृत्ति है, विकेंद्रीकृत था, यानी कि यह बिखर रहा था, अकेला सब कुछ नहीं था। क्यों? इनका मानना है कि इतना विशाल साम्राज्य, इतना विशाल साम्राज्य में एक रूपता संभव ही नहीं है, एक रूपता संभव नहीं है। बोले कि पूरे देश एक जैसी, पूरा इतना विशाल साम्राज्य में पूरा एक जैसा शासन प्रशासन संभव नहीं है। हालांकि आज भी देखा जाए तो आज भी हमारे पूरे देश में शासन प्रशासन एक जैसा नहीं है। कहीं पर स्थानीय स्वशासन है, लोकतांत्रिक परंपराएं भी हैं और कई अन्य परंपराएं भी हैं, आप देखते भी होंगे। लेकिन आज की समय बात अलग है, लेकिन ये तो हजारों साल पुरानी घटना है, हजारों साल पुरानी, लगभग ढाई हजार साल पहले की घटना है ये। तो आप सोचिएगा, एक प्रशासनिक रूपता संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि अशोक ने, ध्यान रखिएगा, अशोक ने अलग-अलग प्रांत के गवर्नर के नाम अलग-अलग रखे हैं। कहीं पर आर्यपुत्र कहा जाता है, कहीं पर इनको कुमार कहा है, यानी कहीं पर क्या है वो आर्यपुत्र हैं, कहीं पर वो कुमार हैं, ठीक है ना। खासकर पश्चिमी क्षेत्र में कुमार हैं और पूर्वी क्षेत्र में आर्यपुत्र हैं, ठीक है ना, क्या ध्यान रखिएगा। और दूसरी सबसे बड़ी चीज, इन राजाओं के, इन गवर्नरों के पास एक शक्तिशाली सेना भी है। इनके पास क्या है, एक शक्तिशाली सेना भी है इन गवर्नरों के पास में। कैसे? क्योंकि जब बिंदुसार था तो बिंदुसार के समय में तक्षशिला में विद्रोह हुआ था, तो उस समय अशोक उज्जैनी का यानी अवंती का गवर्नर था और वहां से वह क्या गया था, गांधार गया था, तक्षशिला गया था उस विद्रोह को दबाने। यानी कि केंद्र से, यानी कि पाटलिपुत्र से सेना नहीं गई थी, बल्कि एक दूसरे गवर्नर को भेजा गया था दूसरे प्रांत में विद्रोह को दबाने के लिए, ठीक है ना। इसका मतलब है अगर इनके पास शक्तिशाली सेना है तो विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति भी होगी।
ठीक है ना। तो ये हो गया, लेकिन पूरी तरीके से इसको भी नहीं कह सकते। एक तीसरा मत आता है जो कहता है कि मौर्य प्रशासन, यह तीसरा मत है, कहता है कि मौर्य प्रशासन एक विविधतापूर्ण प्रशासन वाला, विविधतापूर्ण प्रशासन वाला साम्राज्य है। अब कहोगे विविधतापूर्ण कैसे? बिल्कुल है। इसमें तीनों बातें कही गई हैं। इसमें कहा गया है कि बिल्कुल केंद्र में, केंद्र में, केंद्रीय स्तर पर क्या है, केंद्रीकृत व्यवस्था है, केंद्रीकृत व्यवस्था है। यानी कि हम इस तरीके से अगर डिवाइड करें तो आप देख सकते हैं पूरे साम्राज्य को हम अलग-अलग तरीके से कह सकते हैं। तो ये तो है आपका सेंटर और ये है आपका आउटर एरिया और ये बिल्कुल ही आउटर है, बिल्कुल आउटर, ये इससे कनेक्टेड है, ठीक ना। तो तीन क्षेत्र इसमें आपको दिखाई देते हैं। पाटलिपुत्र का जो क्षेत्र है ये है जो आपका ये केंद्रीकृत वाला, ये पाटलिपुत्र का क्षेत्र है, जहां पर आपके कैसी थी, महानगरीय व्यवस्था थी, महानगरीय केंद्रीकृत व्यवस्था थी, महानगरीय केंद्रीकृत व्यवस्था, यानी कि हंड्रेड परसेंट कंट्रोल। दूसरा जो क्षेत्र है वो प्रांतों का है, जिसके पांच प्रांत थे, ये रहे पांच प्रांत, प्रांतों के गवर्नर वाला, जिनमें के अपने गवर्नर रहते थे, ठीक है ना। और बाहर का जो क्षेत्र है यह सुदूरवर्ती क्षेत्र है। कैसा है? सुदूरवर्ती क्षेत्र, खासकर दक्षिण भारत वाला या पश्चिमोत्तर भारत वाला या पूर्वी भारत वाला, ये जो बिल्कुल हैं ये पूरी तरीके से नियंत्रण में नहीं थे, बल्कि ये जो क्षेत्र हैं सुदूरवर्ती, ये अर्ध नियंत्रण में हैं। कैसे हैं? अर्ध नियंत्रित, यानी कि इन पर दूसरे लोगों के माध्यम से उन पर शासन चलाने की कोशिश की जाती थी, थोड़ी उनको छूट दी जाती थी इस वजह से, ठीक ना। इसका मतलब है इन्होंने एक व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाया था। इसके अलावा एक तीसरी चीज और भी थी, और वो थी कि इन्हीं क्षेत्रों में आपके साथ के साथ राजतंत्र के अलावा गणराज्य भी चल रहे थे।
यानी गणराज्य की परंपरा भी इसी समय मौजूद थी, ध्यान रखना। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं मौर्य प्रशासन तीसरा वाला प्रशासन है, जहां पर केंद्रीकृत शासन भी है, विकेंद्रीकृत शासन भी है, गणराज्य की परंपरा भी है, दोनों का मिश्रण है, ठीक है ना। ना तो पूरी तरह विकेंद्रीकृत है, ना ही पूरी तरह केंद्रीकृत है। तो ये मत बिल्कुल सही है, ये माना जाता है एवरीबॉडी। तो ये बात आपको क्लियर हो गई कि नहीं हो गई कि मौर्य शासन, मौर्य प्रशासन कैसा था, कैसा नहीं था, किस तरीके से था, स्वरूप क्लियर है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप सारी चीजों को पढ़ते हैं अच्छे तरीके से, एक एक चीज को अच्छे तरीके से पढ़िए, समझिए और जानिए कि मौर्य शासन का स्वरूप कैसा है। अगर लिखने के लिए आ जाए तो आप बता सकते हैं, ठीक है ना। अब इसको चलाने के लिए कौटिल्य के अर्थशास्त्र में एक अलग व्यवस्था बताई गई है, मेगास्थनीज के इंडिका में अलग व्यवस्था बताई गई है, आपके अशोक के अभिलेखों में एक अन्य व्यवस्था बनाई गई है। वो जो आपका पोर्शन है उसको हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे। यहां पर हम इसको इस समय डिस्कस कर रहे हैं कि मौर्य शासन का स्वरूप कैसा है, इस पर, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। और आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट दूसरी न्यूज यह है कि 17 तारीख से आप लोग का 17 मई से एक बैच शुरू हो रहा है, जीएस का P2I बैच 2025-2026 को ध्यान में रखते हुए। जो लोग 2025-2026 में सिलेक्शन चाहते हैं तो वो लोग मेरे साथ इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि 17 तारीख से जो क्लास स्टार्ट हो रही है यानी कि आज से, तो ये डेफिनेट मान के चलिए कि इस क्लास में आप लोग इतिहास की कक्षा के साथ मेरे साथ अपनी जर्नी शुरू करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मेरे गाइडेंस में एक सही दिशा में आप तैयारी करें और सफलता सुनिश्चित करें तो डेफिनेट आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। एम के लाइव कोड के साथ में आप लोग इस बैच को मात्र सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इसको ज्वाइन कर सकते हैं और इसमें 18 किताबों का एक सेट भी आपको मिल जाएगा, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। इस 18 किताबों के सेट की कीमत वर्तमान में लगभग आपकी दस हजार रुपये से ज़्यादा है और ये वो किताबें हैं जिनको बहुत अच्छे विशेषज्ञों ने मिलकर के लिखा है, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो आज की क्लास में आप लोगों को लगा होगा कि मैंने सर ने टॉपिक कम पढ़ाया और प्रमोशन ज़्यादा किया, तो दोस्तों उसके पीछे रीजन है कि बैच इस समय जो लॉन्च हो रहे हैं उसमें आप लोग डिले ना करें, बल्कि अपना सही समय पर तैयारी करें। और ये जो बैच है G S P two I batch 17 तारीख से आज से स्टार्ट हो रहा है, तो मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं आप लोगों को जिन तक आपकी इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंची उन तक पहुंचा सकूं, ठीक है ना। और इसमें वही पूरा स्टेज, 4 स्टेज की रणनीति, पूरा मटेरियल, पूरे क्लास नोट्स, पूरा हैंड रिटन नोट्स, सब कुछ आपको इसमें अवेलेबल है।
तो बस इसको करिए और बाकी पोर्शन आपको कल मैं डिस्कस करूंगा मौर्य प्रशासन की बारीकियां, जो आपके जीएस और ऑप्शनल दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होगा। जीएस का, वो सॉरी, मौर्य प्रशासन का पार्ट टू, ठीक है ना। चलिए, थैंक यू वेरी मच, आज के लिए इतना ही।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.